कि जैहन क्लास वरी वाम वेलकम तो आल आफ यू इस दिव्याशु पांडे कल्यानी कुहेली रिया ओमसाई विद्याश्री सभी का वेलकम आज के सेशन में और जितने भी स्टुड़ गए हैं लगतार आप सभी जुड़ते जाएं यह आपकी के फकेट-, सेकेंड टुटी-थ्री की स्टैडिक gefragt वैसे तो अभी आपने धंने देखा होगा कि हिस्ट्री की फिस्ट्री की फर्स च्लास लेकिन कहँएं मैं कंजित थोड़ा आपका ठाइंटल में फर्क है बाकी हिस्ट्री की सेकेंड क्लास में कल करवाऊंगा ठीक है यह साइंटिपिक इन्वेंशन आज के सेशन ने हम डिसकस करेंगे तो मेरे ख्याल से आपको कोई भी दिक्कर नहीं होनी चाहिए कि अलिस फाइन दीपश्री का कल्यानी कल्यानी आप नियू स्टुडेंट हो कि विद्याश्री आप भी चलिए स्टार्ट करें आज के सेशन की तो अच्छी बात है जो नए स्टुडेंट जोड़े हुए हैं आप सभी के पास लगवक देड़ माईने बचे हुए हैं प्रीविएस जितनी क्लासिस की वीडियो लिंक और पीडियाफ्स है उसको आप पढ़ लीजेगा और बाकी आज से ही डेली अपने नोट्स बनाना शुरू करिए और आप अपने लैप्टॉप अपने मुवाइल के सामने मुझे सुन रहे हैं पढ़ रहे हैं इस क्लास को तो नोट्स भी आप अपनी प्रिपेर करते रहिए आज के सशन में साइंटेफिक इन्वेंशन कवर करेंगे इस क्लास में मैंने इसरो से रिलेटेड आपको पढ़ाया था अब देखिए वर्ल्ड में ओल्ड और न्यू साइंटिफिक इन्वेंशन सापके होते रहते हैं जिसमें जिससे रिलेटेड कोश्चन आपके एक्जाम में आ जाते हैं शुरूआत करते हम आटम बॉम से ठीक ह तो रॉबर्ट ओपिन इमेर का नाम आप सभी ने सुना होगा 16 जुलाई 1945 को इन्होंने न्यू मेक्सिको के आलम गोल्डो डजट एरिया में विश्व के पहले परमाडू परिक्षड किया था और इसके बाद से ही आउगस्ट 1945 में अमेरिका के दौरा जापान के नागशा क हिरोसीमा पर आपके एटम गिराए गया थे जिसको लिटिल बॉइ नाम दिया गया था तो यह आपके इसको ट्रीनिटी टेस के का नाम भी दिया गया था पहला इटामिक बॉम था और एटम बॉम के फादर जो है और रॉबर्ट ओपन इमेर को कहा जाता है तो इस सब आप रोड़ डाउन करते रहे नेक्स्ट एविएशन तो एविएशन में आपके एलवर्टू सेंटोस ड्यूमेंट का नाम आता है जो की एक ब्राजीलियन इन्वेंटर थे और इनके द्वारा एयर प्लेन आपका बनाया गया था तो पहला मैनमेड कमाइन इंटर्नल कमशन उनी थी उस प्लेन को जो है एलवर्टो के द्वारा आपका बनाया गया था अगला है रेल्वे तो क्लास 7-8 से यह आप पढ़ते आ रहे हो रेल्वे 1814 में इस्टफ हैंशन के द्वारा आपका कॉंस्टर्ट किया गया ब्लशर फॉल हॉलिंग कोल एट किलिंग वर्थ कोलिरी नियर नुकैसल इन 1885-1815 ही इन्विंटेड आ सेफ्टी लैं इन दी कोल माइन जिसका नाम जॉड़ी आपका रखा गया था तो देखिए इस्टफेंशन के द्वारा जो है रेल्वे इंजने का निर्मान किया गया थ अगला है केमिस्ट्री जिसको हम हिंदी में कहते हैं रसायन विज्ञान कहा करते हैं तो देखिए रॉबर्ट बॉयल और एंगलो इरिष वजन एंगलो इरिष नैच्रल फिलोसफर केमिस्ट फिजिसिस्ट इन्विंटर थे और इनके द्वारा अभी कहम जो पर्टे हैं उसको इनके द्वारा आपका फांड किया गया था यह अगर आप में से कोई जानता हो तो जरूर आप बता सकते हैं आगे बढ़ते हैं modern chemistry की तरफ तो देखिए एंटोनियो लॉरेंट लैवीजियर लैवीजियर का नाम याद रखे रही है father of modern chemistry इनको भी कहा जाता है और elements of chemistry इन्होंने आपकी बुक लिखी थी 1787 में इन्होंने पहला list of elements को discover किया compile किया ठीक है अगला है genetics तो अरिस्टोटल यह ग्रीक philosopher थे और ग्रीक में सबसे महान और सबसे पहले कोई philosopher हुआ है तो वो Aristotle हिंद्ने में इनको क्या कहा जाता है अरस्तू कहा जाता है ठीक है और इनको बहुत सारे विश्यों का आपका ग्यान था और इनको जो बाइलोजी के भी father के नाम से भी आपका जाना जाता है ओके फादर आफ बाइलोजी modern psychology William Wundt जैसे आप M.A. पढ़ोगे बीट पढ़ोगे तो उसमें William Wundt की थियोरी जो है पढ़ाई जाती है father of modern psychology ना psychology को क्या कहते हैं मनोविज्ञान कहते है 1879 में इनके द्वारा जो है आपका modern psychology की एक unique field बना कर तयार की गई थी आज थोड़ी मेरी तवेत खराब है तो मैं अपना camera off कर देता हूं क्योंकि light से थोड़ी मुझको problem हो रही है बाकि आप सब पढ़ते रही है चलिए modern psychology आपने देख लिया अगला है immunology एड़वर्ड जीनर तो यह आपके इनका contribution smallpox को eradicate करने के लिए immunity immunization के लिए आपका दिया गया था और इसलिए इनको father of immunology के नाम से जाना जाता है यह है एड़वर्ड जीनर जो कि 19 1749 में आपका जन्मे थे और इन्होंने smallpox की vaccination आपकी तयार की थी और हिस्टी में इनका जो आपका invention था वो successful आपका रहा था इस कारण से एड़वर्ड जीनर को जाना जाता है पिर है आपका genetics तो father of genetics जो है सर ग्रीगर मेंडल को कहा जाता है Austrian एक civilian थे और इनके द्वारा जो है he constructed and conducted thousands of experiment on pea plants class 9-10 हमें आमने पढ़ा ही होगा पेड़ों के उपर इन्होंने किया था ठीक है अगला है microbiology लुइन हाउक universally acknowledged as the father of the microbiology he discovered both protists and bacteria नेक्स्ट nuclear physics अर्नेस्ट रदरफोर्ड रदरफोर्ड का नाम तो आप सभी जानते हो और चाहे एक्जाम हो या फिर अधर एक्जाम्स हो तो इंसे रिलेटेट्ट कूशन पूछी लिए जाते हैं father of nuclear physics इसका आपको कहा जाता है ओके अगला है modern physics के जनक कहे जाने वाले गैलेली यो गैलेली फादर आप फिजिक्स और इटालियन mathematician physicist astronomer थे and he pioneering role in finding the motion of the bodies and developing the telescope तो टेलिस्कोप इन्हों ने बनाया था उसी के वज़े से आग चली गई थी इनकी अगला है geometry तो देखिए यूकलिड वस ग्रीक बथभीटीशन इस कॉल्ल दा फादर आप जवेट्री जवेट्री को हिन्ने में ज्यावती विज्ञान कहा जाता है ग्रीस में 325 बीसी में ये बॉन हुए थे और इनकी दौरा आपका जवेट्री फॉर्म की गई थी क्लास स्टेंथ में आपने NCRT का जो पहला ही चैप्टर वो क्या है यूकलिड डी लीमा मेथट्ड किसने किसने पढ़ा है किसी को याद है कि भूल गए सब बताओ कल्यानी कोहेली ओमसाई रिया विद्याश्री किसने किसने यूकलिड डीमा मेथट्ड पढ़ा हुआ है उसी के ये फादर आपके कहे जाते हैं नेक्स्ट मैथमेटिक्स तो देखिए आर कमेड़ी इस नोग आज दी फादर आफ दा मैथमेटिक्स ये ग्रीक से आपके आते थे और इनका जो हम कह सकते हैं कि योगदान है वो काफी बड़ी-बड़ी फिल्ड में हैं जैसे कि एरिया ऑफ दशेप्स रिलेशन्शिप बेट्विन इस्पेर्स एंड इसलेंडर्स यूज अफ प्राइम नंबर्स टॉपिक ऑफ इंफिनिटी कॉंसेप्ट आफ कोईनाइट्स एड इस पेरोइट्स और इनके द्वारा आर्कमेडिस प्रिंसिपल भी दिया गया था क्या बता सकते हो कि आर्कमेडिस प्रिंसिपल क्या कहता है बताओ सभी जित्रे भी क्लास में हैं बताइए कि आर्कमेडिस प्रिंसिपल क्या कहता है अगला है इंटरनेट तो इंटरनेट आप सभी चलाते हो इंटरनेट से ही आप कनेक्ट हुए हो तो इंटरनेट को सबसे पहले विंट कर्फ और बॉब कान के दौरा आपका को डिजाइन किया गया था TCP, IP के मॉडल पर और कान हैट सक्सेस्फोली डिमांस्ट्रेटेड अरपार नेट अगला रोबोटिक्स तो देखिए बदी अजजमन अभू को जो है आपका ये एक पॉली मैथमेटिशन थे स्कॉलर थे इंविंटर थे और इनको रोबोटिक्स का जनक कहा जाता है मेस्पोटामिया से आते अगला है कंप्यूटर तो क्लास वन का भी बच्चा बता दे हूँ इस दा फादर आप कंप्यूटर चार्ल्स बैविच मैथमेटिशन इन्विंटर फिलोस्पर और मैकेलिकर इंजिनियर थे इन्विंटर तफर्स मैकेनिकल कंप्यूटिंग मशिन इन 1821 और इन्हों ने एनालेटिक इंजिन को भी आपका बनाया था आल्टिफीशल इंटेलियंस जिसकी बात आज कल आपकी काफी चाही हुई है और 25 सेंचूरी में यह वाला जो आप दौर देख रहे हो वो एई आई सिस्टम पर बेज़्ड है तो सबसे पहले जौर मैकार थी जो कि कंप्यूटर अमेरिकन कंप्यूटर साइंटिस्ट थे इ पूलर सिस्टम को बताने वाले साथ ही साथ यह कहने वाले कि अर्थ जित्रे भी प्लानेट्स हैं वह सभी अर्थ के चारो और रिवाल करते हैं यह किसने बताया था और इसी के लिए इनको आपका सजा दी गई थी नेक्स्ट आपका इंडियन नुक्लियर साइंस सभी इंपॉर्टेंट है और कहीं से भी कुछ भी कोश्चन पूछ लेगा एक कोश्चन आपका तीन नंबर का है तो ध्यान आप देते रहें एक घंटे की क्लास है अच्छे से आप पढ़िए सुनिए भूमी जहागीर भावा इस नोन एज दा फादर आफ इंडियन नुक्लियर प्रोग्राम यह इंडियन नुक्लियर फिजिसिस्स थे जिनके द्वारा भारत में भावा एटॉमिक रिसर्च सेंटर और टाटा इस्टिउट्यूश आफ फंडनमेंटल रिसर्च आपका इस्ट अपका किया था और अटॉमिक इनर्जी इस्टेबलिस्मेंट जो है 1966 में आपका बन गया था और फिर इसको जो है आपका रीनियम क्या कर दिया गया भावा एक्टॉमिक रिसर्च सेंटर के नाप पर कर दिया गया अगला है नैनो टेक्नलोजी तो अमेरिकन चैमिस्ट और एरेट सैमली जुनको फादर आफ टेक्लोजी नैनो टेक्लोजी कहा जाता है 1966 में इनको नोबल प्राइस के लिए आपका मिला था और इनोंने कारवन 60 की डिसकेवरी की हुई थी अगला है बैरोमीटर अच्छा ही बताओ बैरोमीटर के इस्तवाल किसे लिए करते हैं ओम सा इत्राइलियन फिजिस्ट माथमेटिशन इंविंटर अफ दे बैरोमीटर बिल्टिव 1643 प्रेशर के लिए एटमोस्फरीक प्रेशर के लिए बन्टोमोबिल आटो मोबिल पर्डिनेंट वर्बिस्ट तो ये आपके एक एस्टोनावर मैथमेटीशन थे इनके द्वारा विश्च का पहला आटो मोबिल आपका तयार किया गया था ओके और इसको जो है इस टीम से पावर दी जाती थी अगला है एक्सरे सबसे बड़ी खोज और जब हम अपना एक्सरे करवाते हैं तो इनहीं के बड़ावलत हम अपनी जो है हेल्थ को चेकप करवा पाते हैं इनका नाम है विलियम रोएंटेजन डवलू सी रोएंटेजन पहला नोबल प्राइज फिजिक्स पे 1901 में इनको आपका दिया गया था ठीक है इलेक्टरिक बल्ब तो आप ले तो बच्पन में थॉमस एलवा एडिशन की कहानिया सुनी होंगी क्लास 10 11 12 में तो देखिए थॉमस एलवा एडिशन ऐसे पहले वक्ती थी जिनके द्वारा इलेक्टरिक बल्ब का विश्कार किया गया इसके अलावा इन्होंने ग्रामोफोन इमली बरलिनर जिससे आपका हम ध्वनी सुनते हैं साउंड सुनते हैं उसको जो है आपके जूइस अमेरिकन साइनटिस्ट के द्वारा आपका बनाया गया था ठेक है, इमली बरलिनर अगला है टेलीफोन Alexander Graham Bell Alexander Graham Bell के दौरा टेलीफोन का आइडिया लाया गया और इनके दौरा इस most popular device को आपका बनाया गया था डीजल इंजन Rudolph Christian Carle Diesel तो Carle Diesel के दौरा आपका डीजल इंजन बनाया गया ठीक है और अब इसी का updated version का इस्तमाल हम सभी अपने गाड़ियों में किया करते हैं फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट अलवर्ट आइस्टीन तो देखिए अलवर्ट आइस्टीन के बारे में बतानी कोई जरूरत तो होगे नहीं सभी जानते हो 20 सेंचुरी में इन्हों उन्हें काफी डेस सारे इन्वेंशन्स आपके किये हैं जुसमें सबसे इंपोर्टेंट आपका क्या है फोटो इलेक्ट्रिक इन्वेंशन हैं अगला है पैनिसलीन वर्ल्वारफ के समय आपकी काफी प्रॉब्लम देखी गई थी जहां पर इन्होंने आपका पैनिसलीन का टीका आपका निन्माल किया था ऐसी सूल्डर्फ जो की आपके वार में infectेड हो जाते थे उनको आपका पैनिसलीन दिया जाता था जिससे कि उनको आपकी सहायता प्रवाइंट की जा सके और यह इसके वग्यारी सर एलेक्जेंडर फ्लेमिंग थे मैगनेट टेप फ्रिट्स क्लिवमर जर्मन ऑस्ट्रीन इंजीनियर थे इनके द्वारा मैगनेटिक टेप का आपका अविश्कार किया गया था ठीक है और फिर आपने देखा होगा आपके घर में भी रेडियो या फिर कह सकते हैं कि जो क्या कहते हैं उसको साउंड सिस्टम होता है ना पहले कैसेट आपकी लगती थी तो उसी प्रकार का यह है इंसुलिन इंसुलिन का टीका नाम सुना होगा आपने तो इसको जो है पैडरिक बैंटिंग के दौर आपका बनाया गया था और इस रिसर्चर ग्रुप्स ने जो है आपका नोबल प्र लेकिन कम हो गया है जी हाँ को ही लिए डाइबिटीज के लिए इंसुलिन का टीका वेरी गुड पॉलोराइट इंस्टेंट कैमरा अब इसके फावंडर कावन है एडविन हर्वर्ट लैंड है अब इससे होता क्या है आप रियल टाइम तुरंत इमेज जो है हाड कॉपी मे निकालके दे दोगे सैमूल मोर्सी सिंगल वायर टेलिग्राफ सिस्टम ठेक है टेलिग्राफ आपने मूवीज में देखा भी होगा तो इसको जो है सैमूल मोर्सी की द्वारा जो की अमेरिकन पेंटर थे इनके द्वारा बनाया गया था गूगिल लिल्मो मार्कोनी मार्कोनी की द्वारा रेडियू टेलिग्राफ सिस्टम का आपका अविश्कार किया गया जिससे की हम लॉंग डिस्टेंस रेडियू ट्रांस्मिशन कर सके और इसके लिए इनको जो है 1909 में नोबल पुरुस्कार भी दिया गया था अगला है ज पहला प्रैक्टिकल टेलिविजन सिस्टम आपका अविश्कार किया गया था जे लवी इसको इनका शॉट फॉर्म है इनके बारे में तो कौन नहीं जानता होगा चंदर शेखर वेंकट रमन सीवी रमन रमन इफेक्ट इसकैटरिंग आफ लाइट के लिए जाना जाता है औ और 28 फर्वरी 1928 को इन्होंने अपने एक्स्वेर्मेंट को आपकर डिस्कवर किया और इसके लिए जो है 1930 का नोवर प्राइज इसको मिला इसलिए भारत में हर साल 28 फर्वरी को नेशनल साइंस जे आपका मनाया जाता है अगर मैं आपसे पूछूं कि आसमान का रंग क्या ह तो आप क्या कहोगे कि सर स्काई ब्लू है या फिर ब्लू है ना कोई कोई कहेगा सर अभी बारिश का माउसा में ब्लैक है तो ऐसा क्यों होता है यह सभी स्काइटरिंग की वज़ए से आपका होता है और इन्होंने इस बात को आपका सिद्ध करके डिखाया था अगला 2022 में फिजिक्स का नोबल प्राइस किसने जीता है एलेन एस्पेक्ट जॉन एफ क्लॉजर और एंटॉन जिलिंगर को किस क्यों दिया गया है फॉर एक्स्पेरिवेंट विट इंटेंगल फूटॉंस इस्टैबलिजिंग दा वाइलेशन ओफ वेल इनिक्वालिटीज एंड केमस्ट्री एंड बायो और्थोगॉनल केमस्ट्री देखिए एक्जाम में कुश्चन जरूर पूछा जाता है कि नोबल प्राइस किसको मिला है नोबल प्राइस टोटल सिक्स केटेरीज में दिया जाता है जिसमें सबसे इंपॉर्टनेंट आपका लिटरेचर फुई जिस केमस्ट्री रहा करता है वहीं पर मेडिसीन में जो है स्वांटे पाब को दिया गया और हिस डिस्कवरी इस कंसर्निंग दा जेनोम्स ऑफ एक्स्टिंग होमिनीज एंड हूमन इविलूशन जब मैं आपको पीडिएफ दूंगा तो इसको पढ़ लीजेगा यहां पर आप देख पारे हो 2021 की नोबल प्राइज मीनर की लिस्ट है फिजिक्स में केमस्ट्री में और मेडिसीन में अब आप इसको देखो टेन पॉप्लर इन्वेंशन्स एंड इन्वेंटर्स इन दे फिल्ल आप दे साइंस और टेक्नलोजी टेलीफोन अलेजंडर ग्राहंबल बल्थॉमस अल्वाइडिशन मोबाइल फोन मार्टिन कूपर फिर आपका सेलिंग पैन फिलिप देल 3D प्रिंटिंग चुक हिल प्रिंटिंग मशीन आपका गुटनबर्ग तेलिवीजन जेल्बी त्री वील मोटर कार कार्ल मेंच वर्चुल रिया और कार्वन नैनोट्यूब साब का सुम्जो लीजी मार्टे द्वारा पहले आप इसको पढ़ लीजो उसके बाद मैं आगे बढ़ूँ आप सभी ने पढ़ लिया होगा आगे बढ़ते हैं फेमस विमेन इन्वेंटर्स तो देखिए मैरी क्यूरी के नाम तो आप सभी ने सुना होगा थियोरी आफ रेडिय अक्टिविटी डिस्कवरी आफ पोलीनियम और रेडियम इसके द्वारा दी गई है मैरी क्यूरी अपस्ट रुंड पर संस्सोलर पवरहॉस यश्थ यश्विक्त अटियू काथ्री बेह इंडियू अट्री फिर्विपर ब्लेट्स मैरी एंडरें फस्प्यूम्ट प्रूंटर्म्र एड़ लवलेस पेपर बेगग मार्गरत ए-नएट चैवलर मतेर्यल इसको भी आप पहले पढ़ ली जो उसके बाद मैं आगे बढ़ू आपने पढ़ लिया होगा आगे बढ़ते हैं पॉपलर इन्वेंशन सेंड इन्वेंटर कंप्यूटर साइंस में कंप्यूटर के फादर कौन कहलाते हैं जिसका इस्तेमाल हम सभी करते हैं रोजल एल इस्टन बार कोड नॉर्मन जोसेफ बुडलन एंड बर्नार्ड सिल्वर मैगनेटिक रेजोरेंस इमेजिंग डिसको शॉर्ट फॉर्म में हम एमराई कहते हैं रेमंड डेमडियन लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले जॉर्ज एज हैली मेर पर्स्ट टच स्क्रेन ये जॉन्सन और लाइनस ऑपरेटिंग सिस्टम लीनियस टोर वर्ल्ट्स ठीक है तो यह चीज़े हैं बढ़ते हैं आगे टॉप 10 इंडियन साइंटिस्ट को देख लेते हैं तो रमन इफेक्ट तो आप सभी जानते हो सीवी रमन क्रेस्को ग्राफ जग्दीश चंद्बोस कास्केट वह भी जहागीर भावा थियोरी आफ नंबर रक्स्री निवास रामानुजन ब्लॉक सिस्ट अच्छा बताओ कौन सा भारत का प्राइज मिला है क्या इनको भारत मिला है कि नहीं फिर अगनी अन प्रिथ्वी मिसाइल अपीज अब्दुलकलाम आरे भट विक्रम सारा भाई मर्क्यूरस नाइटराइड प्रफुल चंद्र रॉय गोन एंड फोटान गैस सतेन नाद बोस चंद्रशेखल लेमिट नमबर सिस्टम एन फिक्षन सुब्रवन्यम जै चंद्रशेख याद कर लीजिए आप सभी इसके बाद बताईए वेरी गुल्ड इलीजाबेट इलीजाबेट सीधा यूके से आप पढ़ रही है क्या है चलिए आगे बढ़ें तौप तन ग्रेटेस्ट इन्वेंटर अफ औल ताइब तू देखिए पॉलीमेथ लेनार्ड दविंकी इस्टाटिक इलेक्रिक इस्टाटिक इलेक्रिसिती थेल्स अध मैल्टस लाइट बल्प एडिसन सेंटर ओफ ग्रेविटी आर्कविडीज लाइटनिंग रॉड एंग गैस ग्लास बेंजामिन फ्रैंक्लिन एसी जेनरेशन एंड ट्रांस्विशन टेकलोजी निकोला टेसला अच्छा बताओ एस्टेमल का फुल फॉर्म क्या है यह बतादो थ्री हंडे उसस अफ पीनट्स जॉर्ज वाशिंग अटन आइफोन इस्टीव जॉब्स हाइपर टेक्स्ट मारका लेंग्वेज बहुत यच्छे वेरी गुड वेरी गुड विद्याश्री इंपॉर्टेंट इन्वेंशन एंड एर इन्वेंटर्स इन बाइलोजी तो देखिए शर्कुलेशन ओव ब्लॉड विलियम हर्वी मैक्रोस्कोब एंटन वन लुन हॉक वैक्षिनेशन एडवर्ट जीनर दने रोजिर एंड फ्रेंक्लिन एंड विल्किक्स जनेटिक ट्रिफ्ट सीवल राइट फस्ट हर्ट ट्रांस्टन नॉर्मन होमोन विलियम्स बेलिस पोलियो वैक्स जोनस साक अस्परीन पैलिक्स सल और मैं आप से बार बार कह रहा हूं यह वाला जो क्लास है काफी इंपॉर्टेंट है और इसकी जब आपको पीडिएफ मिलेगी उसको अच्छे से रिवाइस कर लीजेगा इतनी जल्दी याद नहीं उने वाला है दो बार तीन बार चार बार आप देखो तो आपको याद ह हो जाएगा दूसरा कल की क्लास में ना मैं हिस्ट्री का सेकंड पार्ट आपको पढ़ा दूंगा दो दिन पहले मैंने हिस्ट्री का पहला पार्ट पढ़ाया ता आपको याद होगा ओके चलिए रिव्यू कोशन के लिए कौन कौन तयार है किसको किसको लगता कि हम बता लेंगे बताओ सब रेडी हो चलो इंडिया वाले भी रेडी है यूके वाले भी रेडी है और इसी के साथ मैं कोश्चन आपसे पूसता हूं पहला इन नाइंटीवन इंडियास फर्स इंडिजीने सूपर कंप्यूटर नेम डैस वस डेवलेट वाई विजय भाठकर तो यह कंप्यूटर था परम 8000 भारत का पहला सूपर कंप्यूटर आपका परम सिरीज का परम 8000 था ठीक है जिसको सी डैक के द्वारा आपका बनाया गया था पर्स्ट इंडियन सैटलाइट आरेभट वस लांच इन यह तो कली मैंने पढ़ाया था आपको पताओ भारत की पहली सैटलाइट जिसका नाम आरेभट था इसको किस यहर में लांच किया गया था दीप्षी का कुहेली सब बताते जाए अंसर आप्शन वी वालों का बिल्कुल राइट है इसको 19 अप्रेल 1975 में आपका युससार रुशिया से आपका लॉंच किया गया था नैच्छरल रेडियक्टिविटी वस डिस्कवर्ड बाई अगर हम नैच्छल रेडियक्टिविटी की बात करें तो इसका खोज आपका हैंड़ी बैक्रेल के द्वारा किया गया था कब किया गया था 1896 में और इसकी SI उनिट क्या है बैक्रेल है अच्छा ही बताओ SI का फुल फॉर्म क्या होता है सब इस्पेक्टर 1903 हैंड़ी बैक्रेल शेर्ड दे नोबल प्राइज पर फिजिक्स विद्धी पेरी अंडि मैरी क्यूरी ओके इस्टेंडर्ड इंटरनेशनल बहुत यच्छे वेरी गुड दा फॉर्स्ट पीको सट्लाइट ऑफ इंडिया इस इस तुट्स एक है इस्टूट सट्टलाइट इसका फुल फॉर्म है दो हजार दस में इसको आपका भीजा गया था इसका प्राइमरी औब्जेक्टिब इस पेस्ट टेकलोजी को एजुकेशनल इंस्टूशन के लिए प्रमोट करना विच आप फॉली है इंडिया इंडिया मेड़न हुमन इस्पेस फ्लाइट प्रोग्राम यह तो कोई भी बता लेगा बताओ फटाफट सभी कंसर्स आना चाहिए औप्शन भी अरे भाई कल ही तुम ने बताया था आपको जब मैं इसरू वाली क्लास ले रहा था गगन यान और जहां तक तैय है 2024 में गगन यान मिशन भीजा जाएगा जिसमें हमारे एस्टानॉट्स आपके जाएंगे और यह भारत का पहला हुमन मेड़ मेड़न हुमन इस्पेस फ्लाइट प्रोग्राम रहेगा जिसकी लागत कित्ती आ रही है 10,000 करोड एलेक्ट्रिक बल्वस इन्वेंटेड वाई लगतार अंसर देते जाएं एंड ऑप्शन C is correct थॉमस एलवा एडिशन ठेक है इसके लावा इनों इनके द्वारा पॉनोग्राफ, टिक्टाफोन, एलेक्ट्रिक लैंब, और्टोग्राफिक प्रिंटर का इन्वेंशन किया था वाट इस नेम अफ इंडिया सेकेंड पर्मानेंट रिसेर्च सेंटर इंट अंटार्किटेग्ट तो इसका आपका राइट अंसर है, और ऑप्शन B, यह तो क्लास 11 तेंथ में आपने पढ़ा होगा, और राइट अंसर इस ऑप्शन A, देखिए, जे जे थॉप्सन ने आपका इलेक्ट्रॉन का डिस्कवरी की, नील्स बोर्न ने आपकी एटम्स रेडियेशन की, रदर फोर्ड ने आपका अटॉमिक स्ट्रक्चर की, और वाट डेट विलियम कोनाड रोइट जंट डिस्कवर्ड लगतार अंसर आप सभी देते जाएं, और इसका आपका राइट अंसर ऑप्शन C है, दैट इस दा, एक्सरेज, वू इस कंसिडर्ड दा फॉदर आप बायोलॉजी, जी विज्ञान की पिता किसको गहते हैं, अरिस्टोटल को, ग्रीक के फिलोसफर थे, और इन्हों ने एक बुग भी लिखी थी, पॉलिटिक्स, ठीक है, वू अज़ा फॉर्स साइंटिस्ट वू अटेंटेट वैक्सिनेशन, पॉप्शन सी इस राइट वैक्सिनेशन, ठीक है, इस स्मॉल पॉक्स 1796 में इन्हों ने आपका डिस्कवर किया था, वू वस्था फॉदर आफ देने फिंगर प्रिंटिंटिंग, पॉप्श बॉबभ, सब bagus, इस स्युलै में लूबभ, सयद देने वारे वी चूप, ऑ центр C is correct. DNA fingerprinting is a technique that shows… genetic makeup of living thing father of dna printing is the uh alec john jeffrey father of dna printing in india is dr lalji immunization technique was developed by सभी के अंसर साने चाहिए और राइड अंसर आप्शेंटी तो देखिए एडवर्ड जीनर के द्वारा जो है आपका यह डिस्कवर किया गया था यहां पर आपको कि इनकरेक्ट पेयर को चूज करना है कि अग्याइब कि अग्याइब अग्याइब राइट अंसर इस ऑप्शन सी यानि की भी एंसी को प्रपोस एवरी पर्सन हाज़े स्पेसिफिक ब्लड ग्रूप हर्वी मेंडल डार्विन लैंड इस्टीनर को यह थे आपके लैंड इस्टीनर कि हार्वी ने आपका सर्कुलेशन अफ ब्लड मेंडल लॉफ इन्हेरिटेंस डार्विन इविलूशन थियूरी लैमार इन्हेरिटेंस ऑफ एक्वाइट करेटरिस्टिक हूँ डिस्कवर्ट पोलियो वैक्सीन और यह बताओ क्या भारत पोलियो प्री कंट्री है यां फिर नहीं जोनस साख फेके और जहां तक मैंने पूश्च पूछा था जी हां भारत पोलियो मुक्त देश है वे चोड़ देश्य पारिश्ट पर इसनौट करेक्ली मैश्च अजरूफ्ट पूलियो वैच्छ करेंग्स प्रेस्ट करें व कारें कि वच्छ करें डिल्ड़ आल्सिति वित्astern थीतन एल्मूल्र पूल्मूल वीप्रेवच्छ पूल Nie Ertanut Feast Ṵ ध, लिध देवितन लड़ियो사가 Locked पहावाव था her श्चेवाव duas What did Willian Conard Roentgen discover? So, option C is correct. Robert Brown is known for his discovery of and the right answer is option B whereas Ernest Rutherford discovery of nucleus F atom the electron was first identified by the electron was first identified by the electron was first identified by J.J. thompson the term vitamin was coined by Edward Genet, Armisra, C funk and the right answer is C funk which scientist proposed the theory of relativity and the right answer is option B Albert Einstein who discovered bacteria and the right answer is option B who discovered antibiotic penicillin सभी लगतार अंसर बताते जाएं class के बाद PDF मिलेगी उसको revise कर लीजेगा जो नए students हैं आज से ही आप सभी regular class में रहिए तभी आप अगले महिने में होने वाले अपने अपकेट की exam को clear करेंगे option B आज थोड़ी जो है तवेत खराब है बाकी कल से जो है और भी शक्ति के साथ आपको पढ़ाया जाएगा अगला आपका है अगले में नॉमिन कल्चर इंटर्दूस बाइडी कार्लों लीन नोबल प्राइस हैड बिन गिवन तो दी हर गोविंद खुराना फॉर और गोविंद खुराना को कि से लिए नोबल प्राइस दिया गया था option B is right देखिए इंटर्प्रेटेशन आप जेनेटिक कोड़ एंड इट्स फंक्शन इंप्रोटीन सेंथिस फूर मेंटर दावाल पॉइंट मैं यह तो आप बताई लोगे तो इसकी डिस्कवरी आपके बीरों प्रदस के द्वारा की गई थी जो की हंगरी के थे वाट गैलेलियो इन्वेंटेड थार्मोमीटर तो देखो पहले इदर बैरोमीटर कह रहे हो गैलेलियो गैलेलियो डिसकवर्ड अबजेट श्विट अट्वर्श एक्वेश और इंडिधेग अग्युट्ड देखोंग इव्क्विट्ट थे नावदेश्ट इस फिरिंस पल आप गैलेलियो थर्मोमेटर तो देख आश्च थर्मोमेटर सार् केलिबरेटेड टूर्ट टेम्परेचर स्केल को इन्वेंटेड जेट इंडियन और आप सभी यह बताओ यूएस की कौन सी कंपनी भारत में जेट इंडियन की आपकी फैटरी इस्टेबलिस्ट करेगी ओम साही वेरे गुड बाकी सभी अंसर दो भाईया जर्नल इलेक्ट्रिक ठीक है रिया जी जीयो नहीं भाई जीयो का सिंद नहीं है जी इजर्नल इलेक्ट्रिक इसका राइट एंसर ऑप्शन ए है तो यह थे आपके आज के कोश्चन ना कल की क्लास हमारी हिस्ट्री सेकेंड पर रहेगी ओके इसकी पहली क्लास मैं दो दिन पहले लही चुका था और जो नए बच्चे आए है वो जो है प्रीवियस जितनी भी क्लासिस की गई है करवाई गई है उसके नोट्स और उसकी लेक्चर्स आप देख सकते हैं बाकी जिसको जो भी डाउट है वो कोश्चन पूस्ता जाएगा हम कल मिलेंगे दो बजे जैहन और स्ट आफ लक